हेलो डियर्स, हम स्टडी कर रहे हैं JE MCQ। क्वेश्चन है, if equal and opposite forces applied to a body tend to elongate it, then the stress produced is. Options दिए हैं A tensile stress, B bending stress, C compressive stress and D shear stress. अगर किसी बॉडी पे दो फोर्सेस लगाए जा रहे हैं और वो फोर्सेस इक्वल्स एंड अपोजिट हैं तो बॉडी एलोंगेट होता है, ठीक है, बॉडी में स्ट्रेस होता है। सो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि वह स्ट्रेस होता है तो उस बॉडी में स्ट्रेस प्रोड्यूस होता है तो वह स्ट्रेस कौन सा स्ट्रेस है, जिसके चार ऑप्शंस दिए हैं, आपको एक ऑप्शन करेक्ट करना है कि वह स्ट्रेस कौन सा स्ट्रेस है। ये क्वेश्चन SSC JE 2014 में पूछा गया था, जो कि Strength of Materials से है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन के अनुसार ये एक बॉडी है, इस पे दोनों ओर सेम फोर्स लगाया जा रहा है, ठीक है, दोनों तरफ सेम फोर्स लगाया जा रहा है। इस बॉडी का लेंथ एल है, तो जब इस बॉडी पे फोर्स लगाया जा रहा है तो इस इस बॉडी पे डिफॉर्मेशन होता है, ठीक है, इस बॉडी पे डिफॉर्मेशन होता है डेल एल। हमें पता करना है कि इस बॉडी पे जो स्ट्रेस होगा, स्ट्रेस जनरेट होगा, वह कौन सा स्ट्रेस होगा। इसके ऑप्शंस दिए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं ऑप्शन डी। ऑप्शन डी क्या है? Shear stress. Shear stress क्या होता है कि अगर किसी बॉडी के प्लेन के टेंजेंशियल या फिर पैरेलल, दोनों कह सकते हैं, टेंजेंशियल या फिर पैरेलल एक्ट करता हो स्ट्रेस, उस स्ट्रेस को हम कहते हैं shear stress और टेंजेंशियल स्ट्रेस। ये होता है shear stress और टेंजेंशियल स्ट्रेस कि अगर कोई स्ट्रेस जो है बॉडी के प्लेन के, और प्लेन को सरफेस भी कह सकते हैं, प्लेन और सरफेस के टेंजेंशियल या फिर पैरेलल एक्ट करता हो तो वो होता है shear stress. Stress which act tangential और parallel to a plane और surface is known as tangential और shear stress. ये बॉडी है, इस बॉडी पे हम एक प्लेन लेते हैं, एक्स एक्स प्लेन। अब इस प्लेन के, ये एंगल थीटा है प्लेन का, तो इस प्लेन के जो ये स्ट्रेस जो है ये देखिए टेंजेंशियल एक्ट कर रहा है और इसे कह सकते हैं कि ये पैरेलली एक्ट कर रहा है, ठीक है, बॉडी के प्लेन के। तो यही स्ट्रेस हमारा हो गया शेयर और टेंजेंशियल स्ट्रेस। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन सी। ऑप्शन सी क्या है? ऑप्शन सी है कंप्रेसिव स्ट्रेस।
कंप्रेसिव स्ट्रेस क्या होता है? कंप्रेसिव यानी कि Compress, नाम से ही पता चल रहा है कि स्ट्रेस में Compress होता है, ठीक है। तो अगर कोई बॉडी है और उस बॉडी के लॉन्गिट्यूडनली, ठीक है, कोई फोर्स अगर हम लगाते हैं, ठीक है, और वह नेचर में कंप्रेसिव होता है। अगर कोई बॉडी पे फोर्स लगाते हैं लॉन्गिट्यूडनली और वह लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे और उसका नेचर जो है कंप्रेसिव होता है, तो उस वजह से जो स्ट्रेस जनरेट होता है उसे हम कहते हैं कंप्रेसिव स्ट्रेस। यही कि ये बॉडी है, इस बॉडी पे हम फोर्स लगा रहे हैं, देखिए ये फोर्स का डायरेक्शन किधर है, बॉडी की ओर है। सो इस बॉडी पे फोर्स लगा रहे हैं तो ये बॉडी को क्या करेगा, Compress करेगा, और इस वजह से जो स्ट्रेस प्रोड्यूस होगा वह होगा कंप्रेसिव। जब ये Compress करेगा तो बॉडी में डिफॉर्मेशन इस टाइप से होगा कि बॉडी का साइज डिफॉर्म होकर इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया डेल एल जो डिफॉर्मेशन हुआ Compress के कारण, तो बॉडी का साइज क्या हो गया, छोटा हो गया, ठीक है। सो ये स्ट्रेस क्या होगा, कंप्रेसिव स्ट्रेस होगा। फिर हमारा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी क्या है, bending स्ट्रेस। Bending स्ट्रेस क्या होता है? Bending स्ट्रेस उसे कहते हैं, bending स्ट्रेस तो एक हमारा नॉर्मल स्ट्रेस होता है, ठीक है, जो किसी बॉडी पे पॉइंट के रूप में एक्ट करता है, ठीक है। It is a normal stress. सबसे पहले कि यह एक नॉर्मल स्ट्रेस होता है that is induced at a point in a body. It is the normal stress that is induced at a point in a body subjected to a load, ठीक है, that it to bend. जब किसी बॉडी पे लोड लगाया जाता है, किसी पॉइंट पे, बॉडी के किसी सर्टेन डिस्टेंस पे किसी पॉइंट पे लोड लगाया जाता है, तो उस वजह से बॉडी में bending होता है, ठीक है, और वही स्ट्रेस हमारा कहलाता है bending स्ट्रेस। ये देखिए किसी डिस्टेंस पे ए बी हमारे डिस्टेंस है, उसके बीच हमारा जो यहाँ पे लोड लगाया जा रहा है, तो लोड लगाया जा रहा है तो देखिए यहाँ पे बॉडी पे bending हो रहा है, ये ये बॉडी पे bending हो रहा है, और इस वजह से जो ये स्ट्रेस जनरेट हो रहा है बॉडी पे वही कहलाता है bending स्ट्रेस, ठीक है।
जब बॉडी पे पॉइंट लोड लगाते हैं, यानी कि नॉर्मल स्ट्रेस एक तरह से इसे कह सकते हैं, तो इसमें bending होता है। सो इस वजह से बॉडी पे जो अगर कोई बीम है तो उस पे मोमेंट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। When the load is applied perpendicular to a length, देखिए लोड हमारा परपेंडिकुलर है, ठीक है। So when the load is applied perpendicular to a length of a beam then moment are induce in the beam. तो बॉडी में क्या होता है, मोमेंट इंड्यूस होता है। अब हमारा एक ऑप्शन रह गया है, वह है टेंसाइल स्ट्रेस। तो इन तीनों ऑप्शंस को हमने देखा कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये तीनों ऑप्शंस में से कोई भी ऑप्शंस इस बॉडी में नहीं हो रहा है जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा ऑप्शन है टेंसाइल स्ट्रेस। टेंसाइल स्ट्रेस क्या होता है कि अगर किसी बॉडी पे लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे जो फोर्स एक्ट करता है वह फोर्स का नेचर क्या है, टेंसाइल होता है, ठीक है, जिस वजह से बॉडी में एलोंगेशन होता है, यानी कि बॉडी में स्ट्रेचिंग होता है, जो कि क्वेश्चन में बताया जा रहा है, ठीक है। If the force acting in a body along longitudinal axis are tensile in nature then stress produce is called tensile stress. Are tensile in nature, ये ध्यान से देखिए कि आर टेंसाइल इन नेचर, ये जो टेंसाइल नेचर का होता है तो इस वजह से क्या होता है, बॉडी में एलोंगेशन होता है, ठीक है, ये डिफॉर्मेशन होता है एलोंगेशन के रूप में, यानी कि बॉडी में स्ट्रेचिंग होता है। देखिए यहाँ पे दोनों ओर फोर्स लगाया जा रहा है, ये पुल फोर्स है, ठीक है, ये हमारा, ये दोनों इक्वल है, ये बॉडी ये, हम इसे इक्वल मार सकते हैं जो कि क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, ठीक है, और इस बॉडी में दोनों ओर पुल फोर्स लगाया जा रहा है, ठीक है। सो क्वेश्चन में बोल रहा है कि टेंड टू एलोंगेट, है ना, force acting in a body along longitudinal axis are in tensile in nature, यानी कि ये टेंसाइल नेचर के कारण ये हमारा फोर्स क्या है, टेंसाइल फोर्स है, ठीक है, ये भी हमारा टेंसाइल फोर्स है, क्योंकि यहाँ पे पुल फोर्स जो हम लगा रहे हैं ये टेंसाइल फोर्स है, और ये, ये टेंसाइल यानी कि एलोंगेट हो रहा है डेल एल, ठीक है। सो हम कह सकते हैं कि ये ऑप्शन ए को मैच कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे टेंसाइल नेचर यानी कि बॉडी में एलोंगेशन हो रहा है, सो इस वजह से जो हमारा ऑप्शन ये मैच कर रहा है ऑप्शन ए होगा, टेंसाइल स्ट्रेस। जो बॉडी में स्ट्रेस जनरेट होगा या कौन सा स्ट्रेस जनरेट होगा, टेंसाइल स्ट्रेस जनरेट होगा, ठीक है। If equal and opposite forces are applied to a body tend to elongate it then the stress produce is, तो इसका आंसर क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए टेंसाइल स्ट्रेस, और ऑप्शन बी सी डी क्या होगा, रॉन्ग होगा, ठीक है। सो इसका करेक्ट आंसर है option A tensile stress, body में टेंसाइल स्ट्रेस प्रोड्यूस होगा। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन। Thank for watching.